वोदी जी जापान जाते हैं कहते हैं मैं बहुत देश से आया हूँ लेकिन वो बहुत देश से नहीं इसको हिंदू राष्ट बनाने का प्रियास कर रहे हैं वो केवल ये धर्मन पेच देश में वो हिंदू मंदरों को बंद नहीं कर रहे हैं वालकि वो चर्च को बंद कर रह को बंद कर रहे हैं मस्जिद रहा हैं और बुद्धो को सीज़ कर रहा हैं या जिए को बंद किया गया तो इसके गंभील परना होंगे इदि यह से प्झा थोड़ा साभी इसको हाथ लाए गया तो सारी दुनिया में भूचाल आज ब्रोध यहीं पर नहीं है महराश्ट में भी ब्रोध हो रहा है आज यह सीर्व होगा तो आप समझो और ना चल में भी यहां पर इसका आग जाएगी महराश्ट में भी जाएगी उत्तर प्रदेश के हर कौने में जाएगी जिस भगवान बुद्ध ने यहां का सर उचा किया आज उनी भगवान बुद्ध की जमीन को यह उस बुद्ध भिहार को भगवान बुद्ध के घर को यह लोग लोग करने के लिए आ रहे हैं हम कहना चाहते हैं यह बुद्ध भिहार यह बुद्ध करोडों लोगों की आस्ता का केंद्र है यह केवल भारत में ही नहीं महराश्ट के हर कौने में ही नहीं अवना चल असम मिजोरम बेगाले तुप्रा आसम नागालेंड लद्दाखी नहीं ये जापान में भी बुद्धिस लोग रहते हैं थाइलेंड में मलेशिया में बियतनाम में लाओस में भूटान में नेपाल में आप इसे कैसे यहां पर बंद कर सकते हो यदि इसको बंद किया गया तो इसके गंभीर पर नाम होंगे यदि इसे थोड़ा सा भी इसको हाथ लगा गया तो सारी दुनिया में भूचाल आ जाएगा हम लोग नोड़ा और्थर्टी से कहना चाहते हैं कि हम मौफजा देने के लिए तयार हैं लेकिन आपको वही जो जैनून ब्याज है जैनून इंट्रेस्ट है वो सारे दस लाग पर लगा लीजिए हम देने के लिए तयार हैं लेकिन पैनल्टी को और जो चक्क्रती ब्याज है उसको हम किसी भी हालत में देंगे नहीं मैं तमाम देश के लोगों से आज यहां पर भीड का हुजूम दिखाई देता है जब उनको मालूम पड़ा कि यहां पर उस जमीन को सील करने के लिए आ रहे हैं तो देश के कौने कौने से यहां पर हमारे बहन भाई उपासक और हमारे तमाम यवक यहां पर आ रहे हैं और वो इस बात के सिर्वाद के लिए देखने के लिए आ रहे है किस समय इसको सीज किया जाए और हम इसका बोध करें आज बरोध यही पड़ नहीं है महराश्ट में भी बोध हो रहा है आज यह सीज होगा तो आप समझो और ना चल मैं भी यहांपा इसका आग जाएगी महरा की सांती भंग करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सील कर दीजिए यदि यहाँ पर सांती चाहते हो यहाँ पर भाई चाहते हो रातत भाव चाहते हो करुणा मैत्री का संबन्द चाहते हो तो इसको भूल कर भी आप सीज मत कर देना नहीं तो इसके गंभीर परणाम होंगे जो आज मोदी जी जापान जाते हैं कहते हैं मैं बहुत देश से आया हूँ लेकिन वो बहुत देश से नहीं इसको हिंदु राष्ट बनाने का प्रियास कर रहे हैं वो केबल ये धर्मन पेच देश में वो हिंदु मंदरों को बंद नहीं कर रहे हैं बलकि वो चर्च को बंद कर रहे हैं गुर्दवारे को बंद कर रहे हैं मस्जिद को तोड़ रहे हैं और बुद्विहारों को सीज़ कर रहे हैं वो मानोटीश के लोगों को ये परिशान करने का एक तरीका है ये हिंदू राष्ट की जो शुरुवात की है ये पहला उसका कारण है और हिंदू राष्ट हम कहते हैं इसको बनने नहीं देंगे हिंदू राष्ट तुम बनाओ हिंदू राष्ट हमारे देश जो है मुशलमानों का है ये देश हिसायों का है शिक्कों का है शिक्कों का ही न उनके धार में स्टल को हम तोड़कर निश्ते नाबूत कर दें वो जमाना गुजर गया यह बाबा साहब के द्वारा बनाया हुआ सम्मिधान है आप सम्मिधान के अंसाथ चलोगे तो ठीक है लेकिन मुझे दीखता है यहाँ पर कोई लोग तंत्र नहीं है यहाँ पर किसी भ पुरी के मंदर में तो उन्हें सडक पर ही रोक दिया जाता है सिद्डियों पर ही रोक दिया जाता है गरब ग्रह में जाने नहीं दिया जाता यह कैसा लोग तंत्र है यह कैसा देश है यह कैसी संता है यह कैसी स्वतंता है यह कैसी मानवता है हम लोगों से कहना चाहते हैं देश के लोगों से जो अल्फंक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक् में इस पूरे मामने में कुस जो कमेटी है उसकी वे कुस लापरवाई नजर आ रही है उनकी कोई लापरवाई नजर नहीं आ रही है उन्होंने पहले मायाबत्ति की गौर्मेंट में इसको माफ करने के लिए दिया था वही एप्लिकेशन पड़ी रही उसको एपरूब नहीं किया गया यदे इनको दीखता था कि मौढफा नहीं आ रहा है तो इसको भड़ाते रहेंगे इनका सिड्य यंत्र है नोडा ओथर्टी से इस जमीन को इस प्लॉट को एलोटमेंट कराया था एलोटमेंट के सारे पैसे भर दिये गए हैं कुछ पैसा दस लाग के करीम रह गया था लेकिन नोडा ओथर्टी ने हमको कभी बैलेंस का नोटिस नहीं भेजा आद वीस वरसों बाद साड़े दस लाग रुपे का साड़े तीन करोड का नोटिस हम लोगों को भेज़ दिया हम लोग जो इस पर वो लगा है पैनल्टी पैनल्टी लगाई है वीस गुना इस पर चक्रवती ब्याज लगाई है और चक्रवती ब्याज लगाकर और पैनल्टी लगाकर साड़े दस लाग का इन्होंने साड़े तीन करोड कर दिया है हमें पैसे देने में कोई गुरेज नहीं है लेकिन हम पूछना चाहते हैं सेक्टर 48 में सेक्टर 6 में सेक्टर 38 में सेक्टर 33 में और सेक्टर 11 के ठीक थोड़ा सा आगे सनी मंदिर तमाम मंदरों का इंक्रोचमेंट किया गया है ना तो उनको तोड़ा जा रहा है ना उनसे कोई पैनल्टी लगाकर मुआफ़ा लिया जा रहा है लेकिन ये बुद्ध से देश रखने वाले लोग जो मोदी जी और योगी जी कहते हैं कि हम बुद्ध के देश से आए है लेकिन आज उसी की बुद्ध की धरती पर हम लोगों को नोटिस दिया जा रहा है ये जो अलोटमेंट हुआ है इस प्लोट का वो किसी ब्यक्ति के नाम नहीं है ये कोमर्सियल नहीं है ये कोई ब्यापार काटा नहीं है ये किसी का घं नहीं है ये उन भगवान बुद्ध अरहत सम्यक संबुद्ध के लिए लोट हुआ है जिन भगवान बुद्ध ने सारे एसिया घंड में ही नहीं सारी दुनिया में अपना पर्चम लहराया